दोस्तों अगर आप Airtel payments bank saving account को यूज करते हो और अब आप उसको close करवाना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आप पूरी देख लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने Airtel payments bank saving account को close कैसे करवा सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको लाइव जो है प्रोसेस करके दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप जो है close करवाना चाहते हो, अपने Airtel payments bank account को बंद करवाना चाहते हो, तो उसके लिए आप जो है सबसे पहले अपने फ़ोन को ओपन कर लेना। उसके बाद आप जो है अपने फ़ोन में अपने जीमेल को ओपन कर लेना, क्योंकि अगर आप Airtel payments bank saving account को close करवाना चाहते हो तो उसके लिए आपको airtel payments bank customer care के पास एक जो है प्रॉपर मेल करना होगा। तो सबसे पहले आप जो है अपना ईमेल ओपन कर लेना। उसके बाद आपका ईमेल ओपन होने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे क्लिक कर देना कंपोज पे। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपको सबसे ऊपर आपकी ईमेल आईडी मिल जाएगी, आप जो है इसी मेल आईडी से मेल कर रहे हो। उसके बाद आपको टू में डाल देना है Airtel payments bank customer care की मेल आईडी, जो कि है we care at the rate airtel bank dot com. यही जो है Airtel payments bank customer care की मेल आईडी है। ये चीज आपको टू में डाल देना है। तो इसको आप जो है डाल के सब्जेक्ट में डाल देना Airtel payments bank account close request. Subject में आपको ये चीज डालना होगा। उसके बाद आपको कंपोज ईमेल में क्या चीज डालना है वो चीज आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, वरना आप जो है कर नहीं पाओगे। तो यहाँ पे मैंने जो है सारी डिटेल डाल दिया है, आपको सेम टू सेम ऐसे ही डालना है कंपोज ईमेल में। तो गाइस आपको कंपोज ईमेल में सबसे पहले लिख देना है डियर सर और मैडम। उसके बाद आपको स्पेस डाल के नीचे जो है लिखना है I want to close my Airtel payments bank saving account because I have multiple bank account on other bank, so this time I am not using my Airtel payments bank saving account. उसके बाद आपको नीचे जो है लिख देना है I have attached my Aadhaar card with this email ID. उसके बाद आपको नीचे और जो है लिख देना है so kindly close my Airtel payments bank saving account as soon as possible. आपको इतना जो है लिख देना है। उसके बाद आपको अपना नेम डाल देना होगा नीचे। उसके बाद दोस्तों आपको अपना नाम डालने के बाद नीचे जो है अपने Airtel payments bank saving account का अकाउंट नंबर जो है डालना होगा। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर भी डाल देना होगा। फिर आप यहाँ पे thanks and regard लिख के अपना नाम डाल देना, अपना कॉन्टैक्ट नंबर जो है डाल देना। तो इतना काम आपको करना होगा Airtel payments bank saving account को close करवाने के लिए। सेम टू सेम आपको ऐसा मेल जो है करना होगा। और आपको एक काम और करना होगा, बस आपको इस मेल के साथ अपना आधार कार्ड जो है अटैच करना होगा। अपने आधार कार्ड की फोटो आपको यहाँ पे सेंड करनी होगी, लेकिन आपको फोटो कैसे सेंड करनी है वो चीज आप यहाँ पे ध्यान से समझिएगा। तो सबसे पहले आपको अपना आधार कार्ड जो है ऑनलाइन डाउनलोड करना होगा। जिस आधार कार्ड में आपका आधार नंबर पूरा जो है शो नहीं होता है वो वाला आधार कार्ड आप जो है ऑनलाइन डाउनलोड करके उसका एक जो है प्रिंट आउट निकलवा लेना। गाइस उसका प्रिंट आउट निकलवाने के बाद आपको अपने आधार कार्ड के प्रिंट आउट पे अपना जो है सिग्नेचर करना होगा। सिग्नेचर करके आप जो है प्रिंट आउट का अपने फोन से एक जो है फोटो क्लिक कर लेना। उसके बाद दोस्तों आप जो है इस मेल के साथ अपने आधार कार्ड को भी अटैच कर देना। अटैच करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा अटैच फाइल का। यहाँ पे क्लिक करके जो आपने आधार कार्ड का जो है प्रिंट आउट निकलवा के सिग्नेचर करके फोटो खींचा है वही वाला यहाँ पे अटैच करके यहाँ पे मेल को सेंड कर देना। बस इतना ही काम आपको करना होगा Airtel payments bank saving account को close करवाने के लिए। उसके बाद हो सकता है दो से तीन दिन में आपके पास airtel कस्टमर केयर का कॉल जो है आए कि वो जो है आपसे पूछेंगे कि आप जो है क्यों बंद करना चाहते हो अपना airtel paymentbank account, तो आप जो है बता देना। उसके बाद आपकी डिटेल भी वेरीफाई हो सकता है करें, तो आप जो है सारी डिटेल अपनी बता देना। फिर आपको एक हफ्ते वेट करना होगा, आपका Airtel Payments Bank account जो है close कर दिया जाएगा। तो ऐसे करके आपको close जो है करवाना होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सर वीडियो को लाइक करना, साथ में हमारे इस चैनल को प्लीज़ सर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और साथ में अगर आप अर्निंग करना चाहते हो, पैसे कमाना चाहते हो, तो इसके लिए हमारे Telegram Channel को आप जो है ज्वाइन कर लो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।